जय हिंद। एक और दिन, अब यहां पर क्या हुआ, Nifty bank Nifty में volatility बनी हुई है। Volatility क्यों? एक दिन डाउन जाता है, फिर उसके बाद फेड ने रेट्स नहीं चेंज करे जिसकी वजह से मार्केट को बूस्ट मिल गया। अब वापस से मार्केट गैप अप तो हुआ, सस्टेन नहीं कर पाया, वापस से नीचे आ गई, डोजी बन गया। अब लोगों को ये नहीं समझ आ रहा यार बाई साइड जाना है, सेल साइड जाना है, लेवल्स क्या रखने वाले हैं। लास्ट टाइम जब हम लोगों ने Nifty bank Nifty के एनालिसिस करे थे, डॉट टू डॉट एनालिसिस बैठे, जहां पर मैंने पहले ही कहा था कि यहां पर हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन गया है और लग रहा है कहीं ना कहीं एक ब्रेकडाउन आ सकता है, और उसके बाद bank Nifty 2000 पॉइंट तक डाउन गया। Hi everyone, my name is Vibhor Varshney, I am a SEBI registered research analyst. आज के वीडियो में वापस से Nifty bank Nifty के लेवल्स तो देखेंगे देखेंगे, प्लस एक आधा ऐसा क्वेश्चन जो बार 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 मुझे लोग पूछते रहते हैं उसका आंसर भी आपको मिलने वाला है। चलो without wasting time deep dive करते हैं अपने वीडियो में। But yes, before moving ahead, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या न्यू यूजर हो, subscribe the channel, press the bell icon. यहां पर Nifty, bank Nifty, stocks, IPO analysis और उससे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट वन मिनट शॉर्ट्स, ये सब ऑन द बोर्ड यहां पर मिल जाएगा। चलिए जी, Nifty Nifty में हुआ क्या पहले तो वो समझते हैं, अभी स्ट्रक्चर क्या चल रहा है ये समझते हैं, यहां पे लेकर आते हैं। तो Nifty ने पहले डेफिनेटली यहां पर एक टॉप बनाया, उसके बाद ये रेजिस्टेंस जोन था जो ब्रेक नहीं हो पा रहा था 19,900 के आसपास, 19,850, 19,900 के आसपास ये रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं हुआ, ठीक है। ये रेजिस्ट ये सपोर्ट भी ब्रेक हुआ, ये सपोर्ट भी ब्रेक हुआ, उसके बाद यहां पे मार्केट गैप अप हुआ। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिगर था, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिगर था कि यहां पर मार्केट गैप अप ओपन हो गया। यहां पर ध्यान से देखना, ये मार्केट गैप अप ओपन हुआ, उसको ही अगले दिन वापस से उसको ही अगले दिन वापस से सपोर्ट बना के मार्केट अभी तक टिका हुआ है। बट अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट लेवल ध्यान से देखना, ये जो ब्लू लाइन हमने पहले बनाई थी ये क्या थी, ये पहले यहाँ पे ब्रेक अवे गैप की वजह से सपोर्ट बनी। जब मार्केट एकदम से गैप बिना किसी रीजन के गैप देता है तो उसे बोलते हैं ब्रेक अवे गैप। यहां पर गैप अप हुआ, सस्टेन कर रहा है, फिर ध्यान से देखना सपोर्ट बना। अब यही लेवल यहां पर क्या बन गया, रेजिस्टेंस, इसको बोलते हैं डाउ थ्योरी। चलो नेक्स्ट पार्ट पे समझते हैं। अब अब यहां पर हुआ क्या, यही लेवल ध्यान से देखना और जूम इन ले लेते हैं जी। चलो एक बार एग्जैक्टली लेवल है 19,220, राउंड ऑफ में कर देते हैं 19,250। जब तक मार्केट ये 19,250 का लेवल ब्रेक नहीं कर रहा, आराम से होल्ड करो। मतलब जैसे ही इसको ब्रेक करेगा समझ जाओ एक तरीके से kind of short short duration में ये kind of cup and handle बना देगा। अगर आप इसका चाहो तो 15 मिनट का चार्ट लगा सकते हो, आर्ली चार्ट लगा सकते हो। कैसे, कुछ ऐसे ब्रेक करेगा, ये आ जाएगा लेवल 19,550, 19,500 के आसपास, 19,500, 19,550 के आसपास। बट जब ये लेवल ब्रेक करता है तो क्यों, आज ध्यान से देखना हुआ क्या यहां पर। यहां पर मार्केट में फेड ने रेट नहीं बढ़ाए। अब फेड ने रेट नहीं बढ़ाए, अगर रेट बढ़ाते तो डेफिनेटली वहां की तरफ फ्लो जाता। ये मैंने लास्ट Nifty bank Nifty में भी समझाया था कि किस तरीके से बॉन्ड यील्ड ज्यादा देगी तो मार्केट में इक्विटी से आउटफ्लो होकर बॉन्ड्स की तरफ इनफ्लो चला जाता है। अब बट मार्केट ने ध्यान से देखो एंड में इसको डोजी बना दिया, सस्टेन नहीं किया। तो ये हो गया मेरे पास लेवल Nifty के लिए, और डेफिनेटली ये वो सपोर्टिव जोन है जहां से मार्केट अभी भी टिका हुआ है एक। और जैसे मार्केट इसको ब्रेक करेगा डेफिनेटली नीचे की तरफ जाएगा 18,600 के पास में। ये हो गए Nifty के एनालिसिस। अब जो मैंने क्वेश्चन की बात की थी, कई लोग काफी सारे कमेंट्स आते हैं वीडियो के नीचे, काफी सारे लोग पूछते हैं कि यार कौन सा ब्रोकर अच्छा है, क्या मैं इस ब्रोकर के साथ जाऊं, उस ब्रोकर के साथ जाऊं, किस ब्रोकर के साथ अपना प्लेटफॉर्म, कौन सा प्लेटफॉर्म यूज करूं। तो मेरा आंसर है Motilal Oswal. अब Motilal Oswal के साथ अपना Demat Account ओपन कर सकते हो। अब उसका रीजन क्या है वो भी समझते हैं। अच्छा, जैसे आप एक तो इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से भी आप अकाउंट ओपन कर सकते हो, वरना जैसे ही आप इसके वेबसाइट वगैरह पे जाओगे तो यहां पर आपको एक सबसे बेस्ट क्या चीज दिखाई देगी, ध्यान से देखना, limited time offer, zero brokerage for first month up to thousand rupees तक। अब उसका रीजन क्या है, देखो जो बाकी सारे डिस्काउंटेड ब्रोकर्स वगैरह है ना, वो कोई रिसर्च रिपोर्ट, एडवाइजरी, एनालिसिस वगैरह ये सब प्रोवाइड नहीं करते। जहां पर कि Motilal Oswal जो है वो एक फुल टाइम ब्रोकर है, एडवाइजरी, रिसर्च रिपोर्ट, एनालिसिस तो देता ही देता है। उससे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि यहां पे आपको काफी सारे ना टूल्स वगैरह मिल जाएंगे। अगर आप ऑप्शन में ट्रेड करते हो तो स्ट्रैटेजीज बनानी है, वो सारे टूल्स वगैरह हो गए, एनालिसिस हो गए, टेक्निकल पार्ट हो गया, वो सब यहां पर ऑन द बोर्ड मिल जाएगा। मुझे जो सबसे बेस्ट पार्ट लगा अभी तक वो इसका ये था कि फर्स्ट मंथ तक हजार रुपए के आसपास तक की ब्रोकरेज यहां पर फ्री है। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप वहां पर जाकर लिंक से अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो। वापस आते हैं bank Nifty की तरफ। अब bank Nifty के लेवल्स देखते हैं। ये लाइन जैसे हमने Nifty में ड्रैग करी, ये लाइन आगे की तरफ भी bank Nifty में भी ड्रॉ करते हैं। यहां पर भी ध्यान से देखना, सेम लेवल बना रखे हैं। ये वो लाइन यहां पर थी, ये देखो ये लाइन यहां पर है, ये लाइन थी, तो मुझे इसको आगे ड्रैग करना पड़ेगा। ध्यान से देखना, और एग्जैक्टली थोड़ा सा और नीचे अगर करा जाए ये वाली लाइन को, ध्यान से देखते हैं ये वाली लाइन को। पहले यहां पर जाकर एक डबल टॉप बनाया, फिर यहां जाकर मल्टीपल रेजिस्टेंस बनाया, उसके बाद ये जो सपोर्ट का लेवल था ये देखना, एक सपोर्ट फिर उसके बाद दो। अब जैसे ही ये सपोर्ट का लेवल ब्रेक हुआ है, यहां पर हुआ क्या, अगेन ये इस लेवल को क्रॉस नहीं कर पा रहा, ध्यान से देखना, एक बार जैसे ये ब्रेकडाउन हुआ इस लेवल से ब्रेकडाउन हो गया, एक बार, दो बार, तीन बार, और आज भी ऑलमोस्ट चार बार ये अभी तक ब्रेक नहीं कर पाया। अब क्वेश्चन ये आ रहा है कि यहां पे सपोर्टिव जोन कौन सी बनाऊं वो भी चेक कर लेते हैं। मैं यहां पे जो सपोर्टिव जोन रखूंगा वो ये रखूंगा, और ऑलमोस्ट सेम पैटर्न बन रहा है जो Nifty में बन रहा है शॉर्टर टाइम फ्रेम पे कप एंड हैंडल की फॉर्म में, समथिंग लाइक दिस वे। तो ये अगर ब्रेक करता है तब मैं next लेवल ये वाला फाइंड करूंगा, दैट इज 44,800 के आसपास। बट कब? जब ये इस लेवल को ब्रेक करता है जो कि 43,400 के आसपास ब्रेक करेगा, डेफिनेटली यहां पर मेरे पास एक अच्छा खासा जोन है जिसके पास bank nifty जा सकता है। ये थे Nifty bank Nifty के डिटेल्ड एनालिसिस। वीडियो पसंद आया हो share with your friends, like and subscribe. Thank you for watching the video. Lots of love.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.